Hello everyone, welcome to IndiaBuddy. आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल indiabuddy में। स्टूडेंट्स, मैं जानता हूं वैकेंट सीट्स लिस्ट अभी तक नहीं आई है, कैप Round टू क्या पोस्टपोन्ड होने वाला है and M H T C E T के ट्वेंटी ट्वेंटी के जितने भी स्टूडेंट्स थे उनके लिए एक बड़ी खबर आ रही है, इसीलिए मैं ये वीडियो आपके लिए लेके आया हूँ। मैं जानता हूँ ये नाइट टाइम है, बट फिर भी आप इस चीज़ को समझ सकते हैं कि ये कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यूजुअली मैं एक दिन में एक ही वीडियो डालता हूँ, बट आज मैं दो वीडियो डाल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे कुछ बात सीरियस हो रही है, इसीलिए मैं इस चीज़ के ऊपर आपको पूरा वीडियो लेके आया हूँ। पहली चीज़ है, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि वैकेंट सीट की लिस्ट अभी तक क्यों नहीं रिलीज़ हुई है। अगर रिलीज़ नहीं हुई है तो इसका मतलब ये है कि आगे के प्रोसीजर जो है वो पोस्टपोन्ड होने वाले हैं, अगर होने वाले हैं तो क्यों होने वाले हैं। इस चीज़ के सारे क्वेश्चंस के जवाब मैं ढूंढना चालू किया एंड जब मैं ढूंढना चालू किया मैंने सी ई टी सेल के ऊपर गया और मैं कुछ चीज़ को ऑब्जर्व करने लगा। एक स्ट्रॉन्ग फीलिंग आ रही है कि अगर आज रात तक बारह बजे तक वैकेंट सीट्स नहीं आई ना तो आपका डेफिनेटली जो प्रोसीजर है वो पोस्टपोन्ड हो रहा है। एंड वो पोस्टपोन्ड क्यों हो रहा है वो सारा चीज़ मुझको सी ई टी सेल में दिख रहा है। मैं आपको पूरा डेमो के साथ दिखाने वाला हूँ इस वीडियो में, तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। अब हम सीधा डेमो की तरफ बढ़ते हैं। तो चलिए अब हम डेमो में देखते हैं कि कहाँ से ये सारी इन्फॉर्मेशन आ रही है।
सो स्टूडेंट्स, यहाँ पे आपको करना क्या है, आप सी ई टी सेल में जाएंगे, आपको दिख रहा है सारा इन्फॉर्मेशन दिया गया है, आपको लग रहा है कि कौन से इन्फॉर्मेशन आए हैं कौन से इन्फॉर्मेशन नहीं आए हैं। बट इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप देखिए अपने ब्रांच के हिसाब से, अपने कोर्स के हिसाब से। जैसे मैं यहाँ पे बी बीटेक पे क्लिक कर रहा हूँ ताकि मैं कुछ और इन्फॉर्मेशन आपके लिए लेके आऊँ। तो इंपॉर्टेंट चीज़ है वैकेंट सीट्स की लिस्ट दिखेगी कहाँ पे। आप जब इसमें जाओगे तो आपको साइड में भी बहुत सारे टैब्स दिए, और अगर आप नीचे स्क्रॉल करोगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको दिख रहा है कि वैकेंसी को जो लिखा है Round टू के लिए वो अभी भी एम्प्टी डैश दिया है, मतलब यहाँ पे वो लिस्ट आपको दिखने वाली है। <clears throat> अब इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अभी तक ये चीज़ नहीं आई है, तो इसका वजह क्या है? इसका वजह यहाँ पे आपको स्क्रोलिंग में दिख सकता है कि जो कल से हम डिस्कस कर रहे थे कि C V C, T V C and N C L के जो ई डब्ल्यू एस के जो सर्टिफिकेट्स थे उनके डेट एक्सटेंड कर दिए गए। जब उनके डेट ही एक्सटेंड कर दिए गए कि मतलब अभी तक वो जो स्टूडेंट था, कैंडिडेट था जिसको सीट मिला है, वो ट्वेंटी तारीख तक बताएगा कि हाँ मेरे पास सर्टिफिकेट है या नहीं अपलोडिंग का। तो मतलब आप कैसे समझ सकते हैं कि सीट्स आज ही मालूम पड़ जाएगी, क्योंकि अभी तक तो उन कैंडिडेट के बारे में तो इन्फॉर्मेशन देना बाकी है ना कि उनकी सीट्स बेसिकली अप्रूव हो रही है कि नहीं अप्रूव हो रही। तो आपको एक चीज़ ये भी बहुत ज़्यादा क्लियर हो रहा है। साथ ही साथ इस पर एक जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ दिख रही थी वो है बेटरमेंट के लिए आपको विजिट नहीं करना है, वो चीज़ तो मैंने पहले भी बताया। बट आपको एक चीज़ समझना है कि यहीं से एक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फीलिंग आ जा रही है कि अगर आज रात तक आपका वैकेंट सीट की लिस्ट नहीं लगती है वैकेंसी की, तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको समझना है कि आपका प्रोसीजर जो है वो पोस्टपोन्ड हो सकता है।
इसीलिए मैं कह रहा हूँ आपको साइड में भी लिंक्स दिख सकती है, बट मैं जानता हूँ कई लोगों ने सुबह उन्होंने सीईटी सेल को कॉल भी नहीं किया, लेकिन वो सुबह से ढिंडोरा पीट रहे, सबको बता रहे हैं कि हाँ आज सात बजे आएंगे, आठ बजे आएंगे। बहुत सारे ऐसे चैनल्स हैं जो आपके साथ बहुत फ्रॉड करते हैं, उनका एम होता है सिर्फ वीडियो बनाना और दूसरे के प्रचार करना, क्योंकि they get the payment for that, कि उनको एडवर्टाइज के लिए पैसे मिलते हैं कि आप पेड प्रमोशन कीजिए, तो इसलिए वो कुछ वीडियो बनाते हैं ताकि पब्लिक उसको देखे। तो कुछ ना कुछ ऐसे खबर डाल देंगे कि आज सात बजे आएगा, आज आठ बजे आएगा, बट उन्होंने कभी सीईटी सेल को कॉल भी नहीं किया होता है। इसीलिए मैंने आज आपने देखा होगा मैंने इसके बारे में बात नहीं किया था, क्योंकि मुझे स्टार्ट से ही डाउट था कि आज ये चीज़ बेसिकली पोस्टपोन्ड हो सकती है। सो स्टूडेंट्स, आपने अभी तक देख लिया होगा कि क्यों मैं ऐसा बात कर रहा था, आपको डेमो में पूरी चीज़ समझ में आई होगी। तो प्लीज़ इस मैं चाहता हूँ इस वीडियो को आप शेयर कीजिए। बहुत सारे बच्चे जो अभी भी बहुत टेंस है, मुझे बहुत कमेंट आ रहे हैं, इवन ईमेल्स आ रहे हैं, पर्सनली भी लोग पूछ रहे हैं कि क्या हो गया, क्यों वैकेंट सीट नहीं आ रही है। तो ये सारा इन्फॉर्मेशन आप लोगों को बताइए कि क्या प्रॉब्लम है। एंड मैं सीईटी सेल से एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लास्ट मोमेंट पे इतना ज़्यादा एक्सटेंड मत कीजिए कि स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा तकलीफ हो जाए। जो चीज़ सुबह आनी चाहिए वो शाम हो रही है, दोपहर हो रही है, शाम हो रही है, we can understand आप लोगों के ऊपर भी बहुत ज़्यादा वॉल्यूम का प्रेशर है, बट आप समझिए कि ये प्रेशर कितना ज़्यादा स्टूडेंट्स के ऊपर है कि जो बच्चा कल अगर अपना फॉर्म भरना चाहता है, सेकंड Round के लिए जाना चाहता है, उसको बहुत ज़्यादा प्रेशर हो रहा है कि हाँ चीज़ें आएंगी कि नहीं आएंगी। We don't say that कि यहाँ पे वॉल्यूम का इश्यू है, हम सिर्फ चाहते हैं कि क्लियर आइडिया रहे। अगर चीज़ें नहीं आ रही है तो वो चीज़ को भी पहले आप इन्फॉर्म कर दीजिए कि हाँ ये चीज़ नहीं हो सकती है, there is some delay, तो उसको स्टूडेंट्स एक्सेप्ट कर लेंगे। बट उसको लास्ट मोमेंट तक खींचना एंड फिर वो आए या ना आए कि मतलब लोगों का पूरा दिन उसमें चला जाता है। तो प्लीज़ ये हमारी रिक्वेस्ट है सीईटी सेल से भी कि आप इन चीज़ों पे बहुत ज़्यादा चीज़ें क्लियर रखिए। एंड हम जानते हैं आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, आपके ऊपर भी बहुत ज़्यादा लोड है, वॉल्यूम ऑफ स्टूडेंट्स है, कोविड टाइम है, रिसोर्सेज भी कम है, बट हम दिल से चाहते हैं कि चीज़ें थोड़ी सी क्लियर हो। आप स्टूडेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से भी समझिए, पेरेंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से समझिए। कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं कि जिनको बार बार साइबर कैफे में जाना पड़ता है चेक करने के लिए कि लिस्ट आ रही है कि नहीं आ रही, तो प्लीज़ उनके पॉइंट ऑफ व्यू से भी समझिए। एंड स्टूडेंट्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इसको आप स्प्रेड कर दीजिए, क्योंकि लोगों को अभी तक मालूम नहीं पड़ रहा और वो बहुत ज़्यादा टेंस है। एंड अगर आपको पसंद आया है कि हमारे ये रिसर्च, तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अगर आपको ऐसे ही अपडेट्स चाहिए तो आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। So thank you very much for watching IndiaBuddy. जय हिंद।